हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपकी अपनी YouTube channel Ankit study P S K में। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि CCC ka online exam kaise dete hai। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा और मैं आपको सिंपल भाषा में एक डेमो के रूप में बताने वाला हूं। तो वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके और बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि CCC से रिलेटेड अपडेट आते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो सबसे पहले आप जिस दिन आपका एग्ज़ाम है उस दिन आप सेंटर पर जाएंगे और वहाँ पर सेंटर पर आपको एक कोड मिलेगा, कुछ चार या छः डिजिट का होगा। उस कोड को आपको अपने डेस्कटॉप यानी जिस सिस्टम पर आपको बैठाया जाएगा उस लैपटॉप या कंप्यूटर में आपको वो कोड फिल करना होगा, फिर एंटर करना होगा। इतना करने के बाद आप लोगों के सामने एक ऐसा पेज खुलेगा जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, और इसी पेज पर आपका जो एग्ज़ाम है वो पूरा का पूरा होगा। तो इसमें मैं आपको बता दूं शुरू से लेकर लास्ट तक। स्टार्टिंग में आपका सबसे पहले एक फ़ोटो रहेगा, यहाँ पर देख सकते हैं, और उसके बाद एग्ज़ाम नेम, आपका जिस महीने में एग्ज़ाम रहेगा वो रहेगा, फिर नेम आपका रहेगा, आपका जो नाम है, फिर उसके बाद दिया है रोल नंबर, आपका रोल नंबर रहेगा, फिर लैंग्वेज। इतना आप मिला लीजिएगा कि आपका ही है, और अगर सही रहता है तो ठीक है, और नहीं सही रहता है तो आप वहाँ से सेंटर वालों से संपर्क कर सकते हैं। फिर उसके बाद दिया है यहाँ पर येलो कलर का करेंट और रेड कलर का not attempt और ग्रीन कलर का अटेम्प्ट, यानी कि आप जिस क्वेश्चन पर हैं उसको ये ग्रीन कलर से दिखा रहा है, और जितना क्वेश्चन आपने नहीं किया है उसको रेड कलर से, और जितना कर लिया है उसको ग्रीन कलर से। और फिर उसके बाद टाइम दिया है इसमें नब्बे मिनट, और your left time is forty six and thirty six, यानी कि आप छत-, छियालीस, छत्तीस क्वेश्चन पर हैं और छियालीस मिनट आपका हो चुका है। फिर उसके बाद आपको दिया है यहाँ पर टोटल मार्क्स हंड्रेड, और बीच में यहाँ पर नंबर लिखे गए हैं क्वेश्चंस के वन से लेकर हंड्रेड तक। और फिर नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर लिखा गया है, आप जिस क्वेश्चन पर हैं वो क्वेश्चन का नंबर लिखा है। फिर उसके बाद मार्क्स वन लिखा हुआ है, और यानी क्वेश्चन का मार्क्स जो है एक नंबर का होता है। फिर your answer, यहाँ पर ए बी सी डी लिखा हुआ है, तो आप जो भी सिलेक्ट करेंगे उस पर ऐसा आ जाएगा, जैसे मैं, जैसा कि इसमें ए सिलेक्ट किया गया है। और फिर उसके बाद यहाँ पर कंफर्म आंसर लिखा हुआ है, और उसके बाद रीसेट आंसर, और नीचे यहाँ पर क्वेश्चन लिखा गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों के पास नब्बे मिनट है और सौ क्वेश्चन है और पचास नंबर से ज़्यादा क्वेश्चन सही करना है, तभी आप CCC पास माने जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने क्वेश्चन आ जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन, ऊपर इंग्लिश में और नीचे हिंदी में लिखा रहेगा। आप लोगों को क्या करना है, इस क्वेश्चन का जो भी आंसर हो आपको ऑप्शंस यहाँ पर ए बी सी डी में ट्रिक कर देना है। मान लीजिए कि इसका ए राइट है तो ए ट्रिक कर दिया गया है। अब आपको 30 सेकेंड का समय मिलेगा एक क्वेश्चन के ऊपर। 30 सेकेंड में आपको एक क्वेश्चन करना है। आप ज़्यादा भी समय ले सकते हैं, लेकिन तीस तीस सेकेंड या मिनिमम है। फिर जब आप उसका राइट आंसर दे देंगे तो कंफर्म आंसर पर क्लिक कर दीजिएगा। यदि आपको किसी पिछले क्वेश्चन पर जाना है, यदि आपको लगता है कि ये क्वेश्चन मेरा गलत है, तो आप रीसेट आंसर पर क्लिक करेंगे तो आप वहाँ पर जाकर के अपना क्वेश्चन रीसेट कर सकते हैं। और जैसे ही एग्ज़ाम आपका ख़त्म होगा वैसे ही आपको यहाँ पर ऊपर एक फिनिश एग्ज़ाम का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप फिनिश एग्ज़ाम पर क्लिक करेंगे तो आपका जो एग्ज़ाम है वो कंफर्म ख़त्म हो जाएगा। तो यानी कि आप सफलतापूर्वक अपना एग्ज़ाम दे दिए हैं। और इसके बाद आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, फिर आपको वहाँ से घर चला जाना है और रिजल्ट जब आएगा तो आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब।